सो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो बच्चों आज है हमारा चैप्टर नंबर सिक्स। क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? रिकॉर्डिंग ऑफ अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस। ये journal लिखा हुआ है। नहीं सर कुछ समझ नहीं आ रहा। बच्चों आज जो हम पढ़ेंगे ना, इसका जो जिक्र है इसके बारे में मैंने आपको पहले बता के चल चुका हूं। याद आया? नहीं याद आया? ये देखिए, ये है जब हमने चैप्टर नंबर वन पढ़ा था, मैंने आपको फर्स्ट स्टेज क्या बताई थी, आइडेंटिफाई करो ट्रांजैक्शन को। सेकंड स्टेज क्या बताई थी कि हिसाब किताब को रिकॉर्ड करो, मतलब कि एंट्रीज जो ट्रांजैक्शंस में से दो एंट्रीज निकल रही हैं उसको रिकॉर्ड करो। अब बात आई कि उसको रिकॉर्ड कहां करो, कहीं ना कहीं तो करेंगे। उसको जिस रजिस्टर में रिकॉर्ड करते हैं, उसको जिस किताब में रिकॉर्ड करते हैं, उस बुक को, उस रजिस्टर को हम बोलते हैं journal. So what do you mean by journal? Journal का मतलब है it is a book where transactions are recorded. जहां पे एंट्रीज होती है ना, वो हम रिकॉर्ड करके चलते हैं। तो बात ये आई कि क्या ये ट्रांजैक्शंस ऐसे रिकॉर्ड कर देते हैं? ये ऐसे रिकॉर्ड नहीं करते, इसका प्रॉपर फॉर्मेट होता है। journal के रजिस्टर का, journal की बुक का प्रॉपर फॉर्मेट होता है जहां आप एंट्रीज रिकॉर्ड करके चलते हैं। एंड मैं पहले ही बता दूं, इससे पिछले वाले चैप्टर में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, प्रॉपरली मैं आपको समझा चुका हूं कि हम एंट्रीज कैसे रिकॉर्ड करते हैं, डेबिट क्रेडिट कैसे करके चलते हैं। अगर किसी ने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी, क्योंकि ये जो चैप्टर है ये टोटली पिछले वाले चैप्टर से रिलेटेड है, एंट्रीज नहीं सीख के आओगे, रिकॉर्ड कैसे करना है तो रिकॉर्डिंग कर कैसे पाओगे इस चैप्टर में। तो मैं आपको यही कहूंगा कि जो इस चैनल से नए जुड़े हैं इसको फटाफट से सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दे ताकि उनको वीडियो का नोटिफिकेशन फटाफट से आ जाए, और वो पिछली वीडियो जरूर देख के आए जो हमारी प्रॉपर सीरीज चल रही है क्लास प्लस वन की। इन वीडियोस का एक लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और एक आपको आई बटन पे बना आ रहा होगा। तो बच्चों थोड़ी बहुत चीजें हैं जो हम पिछले चैप्टर में पढ़ी थी, उसी यही वही चैप्टर है। पिछले चैप्टर में क्या पढ़ा था हमने, एंट्री कैसे मारनी है, इस चैप्टर में भी वही सीखना है, एंट्री कैसे मारनी है। तो पिछले चैप्टर की थोड़ी बातें डिस्कस करके चलते हैं और उसमें थोड़ी बहुत और चर्चा करके चलते हैं जो मैं आपको समझाना चाह रहा था। ठीक है, अभी ये journal वर्नल भूल जाओ, अभी जो पिछले चैप्टर में डिस्कस करा है वो डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो फटाफट से बताओ हमने पिछले चैप्टर में क्या डिस्कस किया था। हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस किया था सर Accounts की ना तीन कैटेगरीज होती हैं। मैं कहना ठीक है, अच्छी बात है। फर्स्ट कैटेगरी होती है सर पर्सनल अकाउंट। ठीक है, इस कैटेगरी का मतलब होता है कोई भी इंडिविजुअल हो जाए या कोई भी फर्म हो जाए या कोई भी कंपनी हो जाए, है ना। इनमें वो वाले खाते आते हैं जैसे राम, श्याम, रिलायंस इंडिया लिमिटेड, ये सारे खाते हमारे पर्सनल अकाउंट के होते हैं। और फिर मैंने आपको उसके बाद बताया था रूल, इसका रूल ये था डेबिट मतलब डीआर, the receiver and credit the giver. ये रूल बताया था? हाँ सर, ये रूल बताया था। दूसरे हमने खाता पढ़ा था, दूसरा खाता अकाउंट हमने पढ़ा था रियल अकाउंट, ठीक है। इसमें मैंने आपको बताया था कोई भी ऐसी चीज जो कैश में कन्वर्ट हो सकती है, which can be converted into cash, which can be converted into cash plus और is the property of business, जो बिजनेस की प्रॉपर्टी है जैसे लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी, कैश, ये बिजनेस की प्रॉपर्टी है, इसमें वो आके चलते हैं। फिर हमने इसका भी रूल डिस्कस किया था। इसका रूल हमने क्या डिस्कस करा था? Debit what comes in and credit कर दो what goes out. ये चीज़ें सारी मैंने बहुत अच्छे से पढ़ा के चली, अभी तक नहीं देखी तो आप ये प्लीज़ वीडियो देख के आए। और तीसरा मैंने ये बोला था कि हाँ भी इंडिविजुअल फर्म वाले अकाउंट हो गए, मशीनरी लैंड वाले हो गए, बचे कौन से? खर्चे और इनकम वाले, उसको हम बोलते थे नॉमिनल अकाउंट, ठीक है। और नॉमिनल अकाउंट में क्या होता था? इनकम और एक्सपेंस। इसका मैंने आपको रूल भी बताया था कि, अ, डेबिट कर दो एक्सपेंसेस को और क्रेडिट कर दो ऑल इनकम को, ठीक है। इसमें एक क्वेश्चन अराइज नहीं हुआ बच्चों की तरफ से, मे बी हुआ बट मुझे नहीं पता, बट इसमें ना एक क्वेश्चन जरूर अराइज होना चाहिए आपके। वो क्वेश्चन मैं बताता हूं क्या अराइज होना चाहिए। बच्चों रियल अकाउंट का मतलब आप समझते हैं कोई भी कैश में चीज कन्वर्ट हो सकती है और जो प्रॉपर्टी होती है। मैंने आपको एक एंट्री दे दी, मैंने आपको एक ट्रांजैक्शन दे दी जिसकी मैंने बोला एंट्री करके दिखाओ रूल लगा के, furniture purchased for cash rupees forty thousand, उसकी एंट्री क्या करेंगे आप? उसकी एंट्री आप करेंगे सर फर्नीचर हमारे पास आ गया, इसका मतलब furniture account debit to cash account, इसकी एंट्री ये करेंगे, मतलब फर्नीचर थी हमारे पास आ गया और कैश चली गई, what goes out we should credit it. एक नॉमिनल अकाउंट पे आ जाओ, खर्चे और इनकम, रेंट हमने पे कर दिया, रेंट हमने पैसा दे दिया, हमारा खर्चा दे दिया, तो हम इसकी एंट्री क्या करते थे? रेंट हमारा खर्चा है तो इसको डेबिट कर दो और कैश चला गया तो इसको क्रेडिट कर दो, क्योंकि कैश रियल अकाउंट है, what goes out, ठीक है। इसमें किसी का डाउट नहीं आया मुझे, मे बी आया हो। इसमें आपको ये डाउट आना चाहिए सर फर्नीचर हमने परचेज करा, सर वो भी तो एक तरह की पेमेंट है, सर रेंट जैसे हमारी पेमेंट है वैसे हमने फर्नीचर परचेज करा, सर वो भी तो एक तरह की पेमेंट है, तो सर फर्नीचर वाला जो अकाउंट है, जो फर्नीचर वाला जो खर्चा है सर वो नॉमिनल अकाउंट में क्यों नहीं आया है? ये डाउट आना चाहिए आप लोगों को, इतनी अंडरस्टैंडिंग आपकी अभी तक डेवलप हो जानी चाहिए थी। फर्नीचर भी एक तरह से पेमेंट है, रेंट भी एक तरह से पेमेंट है, तो इसमें फर्क कैसे पता लगेगा?
सिंपल भाषा में समझा के चलता हूं इसका फर्क क्या है, फटाफट से बता के चलो। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर पढ़ाया था मैंने। हम्म सर अब आ रहा है मुझे याद। बच्चों मैंने आपको क्या बताया था, चाहे फर्नीचर का एक्सपेंस हो चाहे रेंट का एक्सपेंस हो, जो खर्चे होते हैं मतलब जो एक्सपेंडिचर होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं। पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? हाँ सर आपने पढ़ाया था। मैंने ये बोला था कि दो टाइप के खर्चे होते हैं। फर्स्ट खर्चे ऐसे होते हैं जो रेगुलर बेसिस पे होते हैं, ओके, प्लस जो कोर बिजनेस से रिलेटेड होते हैं। ये पढ़ाया था। हाँ, इन खर्चों को क्या बोलते थे? इन खर्चों को हम बोलते थे revenue expenditure. Okay, rent paid, इसका एग्जांपल दे रहा हूं। रेंट पेड क्या ये हर साल देना होता है? हाँ सर, हर साल देना होता है, मतलब रेगुलर बेसिस पे होते हैं। सैलरी पेड क्या ये हर साल देना होता है? हाँ सर, ये रेगुलर बेसिस पे होते हैं। तो एक मुझे एक बात बता के चलो, जो रेगुलर बेसिस पे होते हैं, क्या मैं आपको ये बोल के चल सकता हूं कि जो रेगुलर बेसिस के खर्चे हैं और जो कोर बिजनेस एक्टिविटी से रिलेटेड खर्चे हैं, जो हमारे बिजनेस के, जो हमारा जो मेन धंधा है उससे रिलेटेड खर्चे हैं, क्या उसे मैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो बुला रहा हूं, क्या इसमें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के जितने भी खाते आ रहे हैं, क्या ये खाते नॉमिनल अकाउंट की कैटेगरी में नहीं आ रहे? क्या आ रहे हैं? समझाया आपको ये मतलब? जितने भी खर्चे, जितने भी अकाउंट के खर्चे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से रिलेटेड हैं, that will belong to nominal account. For nominal category के अंडर आएंगे। Salary paid, rent paid, purchase of raw material, purchases, that is also a nominal account. अब आ जाओ दूसरी चीज पे। दूसरे टाइप के खर्चे कौन से थे? जो रेगुलर बेसिस पे नहीं होते, जो रेगुलर बेसिस पे नहीं होते हैं, प्लस जो कोर बिजनेस एक्टिविटी से रिलेटेड नहीं है। ऐसे खर्चों को हम क्या बोलते थे जो रेगुलर बेसिस पे होते थे? लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी रोज खरीदते हो, हर साल खरीदते हो? नहीं, चार पांच साल में सर एक बार खरीदते। क्या लैंड और बिल्डिंग बेचना या खरीदना आपका कोर काम है, आपका कोर धंधा है? नहीं सर, हमारा कोर धंधा तो कुछ और है, ये तो हम सर बहुत सालों के बाद खरीदते हैं। ऐसे खर्चे को मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं, क्या बोलते हैं? Capital expenditure. कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंडर जितने भी खर्चे वाले Accounts आते हैं वो सारे रियल Accounts होते हैं। वो कौन से होते हैं? रियल अकाउंट की कैटेगरी में आते हैं। फर्नीचर परचेज करा, दिमाग में क्या क्लिक करता है? रियल अकाउंट करता है कि नहीं करता? फर्नीचर हमने परचेज करा, कौन सा खर्चा है बच्चों? कैपिटल एक्सपेंडिचर का खर्चा है। अब समझ में आया आपको डाउट? हम पेमेंट देते हैं बट वो पेमेंट का जो खर्चा हो रहा है वो भी तो दो भागों में डिवाइड है, कैपिटल वाली पेमेंट्स और रेवेन्यू वाली पेमेंट्स। वैसे ही, वैसे ही मैं बोल सकता हूं कि रेवेन्यू रिसिप्ट होती है। आपको मैं ये समझा के चल चुका हूं बच्चों, अभी तक अगर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर और रिसिप्ट वाले वीडियो नहीं देखी, मैं एक आई बटन पे लिंक दे रहा हूं उनका, प्लीज़ वो देख के आओ, तभी ये चीज़ समझ में आएगी जो समझा रहा हूं। और ऐसे ही कैपिटल रिसिप्ट होती है, जो कैपिटल रिसिप्ट होती है वो रियल अकाउंट के पार्ट होके चलते हैं, कैपिटल रिसिप्ट के जितने भी Accounts आते हैं। और वैसे ही जैसे रेवेन्यू रिसिप्ट्स के जितने भी खाते आते हैं, interest receive account, commission receive account, ये सारे रेवेन्यू रिसिप्ट्स हैं। और जितनी भी रेवेन्यू रिसिप्ट्स होंगी ये किस कैटेगरी के अंडर आएंगी? नॉमिनल अकाउंट की कैटेगरी के अंडर आएंगी। समझ में आया आपको मतलब? अब मुझे फटाफट से बता के चलो कि अब मैं इसके नीचे क्या लिख सकता हूं। तो क्या इसके नीचे मैं लिख सकता हूं real account involves accounts of capital expenditure, इसको मैं EXP लिख रहा हूं, एक्सपेंडिचर लिखेंगे, and revenue expenditure, yes और नो, और सॉरी एंड कैपिटल रिसिप्ट, ठीक है, capital expenditure and capital receipt, okay. और इसको मैं क्या लिख के चल सकता हूं नॉमिनल को? Involves revenue as well as, uh, revenue receipt, ठीक है, as well as revenue expense। क्या मैं इसको अभी लिख सकता हूं? यस और नो। नॉमिनल जो है वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू रिसिप्ट, और जो रियल है वो रेवेन्यू, uh, कैपिटल एक्सपेंडिचर और कैपिटल रिसिप्ट। मेरा मेन मुद्दा ये पाँच मिनट की वीडियो बनाने का यही था कि आपको मैं ये अच्छे से समझा दूं कि इसमें ये चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। ये बात डिस्कस होगी? हाँ जी सर, डिस्कस हो गई। अब आते हैं हम अपनी दूसरी बात पे। दूसरी बात ये है, फर्नीचर परचेज करते हो, फर्नीचर परचेज करते हो, क्या करते हो? अ, सर डेबिट करते हैं, ओके, फर्नीचर को डेबिट करते हैं। लैंड परचेज करते हो, क्या करते हो सर? उसको भी डेबिट करते हैं। मशीनरी परचेज करते हो तो क्या करते हो सर? मशीनरी को भी डेबिट करते हैं। लैंड, मशीनरी और फर्नीचर ये सब क्या है सर? ये सब एसेट्स हैं। तो मैं क्या कह सकता हूं, क्या मैं कह सकता हूं जहां आपको एसेट दिखे, मतलब रूल तो मैंने आपको समझाया हुआ है, ये वैसे ही शॉर्टकट बता रहा हूं, अगर आपको कभी रूल भूल जाओ ये शॉर्टकट होता है। जहां एसेट दिखे, एसेट आर ऑलवेज डेबिट. जहां एसेट आप परचेज कर रहे हो, जहां एसेट आपके पास आ रहे हैं, हमेशा डेबिट करो, asset are always debit. And इसका उल्टा, एसेट का उल्टा क्या होता है sir? Liability. Liability are always credited. Okay, liability are always credited. इसको ऐसे लिख दो, सी आर को क्रेडिट। समझ में आया? एक तरह से शॉर्टकट मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। अब मैं आपको एक एंट्री देता हूं, आप सब एंट्री पास करेंगे, ठीक है। फर्स्ट एंट्री, मिस्टर राम का बिजनेस है, mister Ram bring rupees forty thousand cash at the starting of the business. फटाफट से मुझे बता के चलेंगे इसकी एंट्री क्या है। इसकी एंट्री बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कोई भी बिजनेसमैन पैसा लेके आता है स्टार्टिंग ऑफ द बिजनेस में, उसको कैपिटल बोलते हैं। और प्रिंसिपल पढ़ा था बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, फैक्ट्री कहती है मैं अलग तू अलग। दैट मींस बिजनेसमैन जो एज अ कैपिटल दे रहा है फैक्ट्री को वो कभी ना कभी लौटाना पड़ेगा ही बिजनेसमैन को। तो फैक्ट्री के लिए वो जो कैपिटल है वो क्या हो जाएगी बच्चों? लायबिलिटी। तो ऊपर अभी क्या बताया, लायबिलिटी को ऑलवेज क्रेडिट करो, लायबिलिटी आर ऑलवेज क्रेडिट, ठीक है। तो क्रेडिट को हम कैसे लिखते हैं, सी आर लिखते हैं? नहीं नहीं सर, कैपिटल अकाउंट के पीछे टू लगा दो, टू कैपिटल अकाउंट। कोई भी ट्रांजैक्शन होती है वो अपने आप को बिजनेस कंसीडर किया करो, उसके बाद ट्रांजैक्शन डाला करो, उसके बाद एंट्री किया करो। टू कैपिटल हो गया फोर्टी थाउजेंड। क्या बिजनेस में पैसा आया है? बिजनेस में पैसा आया है, दैट मींस कैश आया है। रियल अकाउंट का रूल क्या होता है? डेबिट व्हाट कम्स इन। तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी? Cash account debits. समझ में आया ये मतलब कि नहीं आया समझ? अगर कुछ भी डाउट है पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बच्चों इसको रट्टा नहीं मारना है, मैं ये जो चीज़ें लिखवा रहा हूँ शॉर्टकट की, ये ऑलरेडी पहले क्लियर कर चुका हूँ, इसलिए लिखवा रहा हूँ आप लोगों को। समझ में आया? तो चलिए अब आप रेडी हैं एक क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो आई होप बच्चों आपको जितना भी अभी तक मैंने समझाया वो समझ में आ जाएगा। अगर थोड़ी बहुत कंफ्यूजन है डरो मत, आगे आगे जैसे ट्रांजैक्शंस बढ़ते रहेंगे, चैप्टर्स बढ़ते रहेंगे, आपको सारी चीज़ें क्लियर होके चलती रहेंगी। वैसे मैंने एक एक चीज़ क्लियर कर दिया आपको, ठीक है। तो बच्चों back to story, back to chapter. Chapter तो क्या ही है, एंट्री पास करनी है सर, ये तो हम पिछले चैप्टर से पढ़ते आ रहे हैं। So what do you mean by journal, already discuss करवा चुका हूँ। What is journal? Journal is a book, journal is a एक तरह से रजिस्टर होता है, एक तरह से बुक होता है, वेयर ट्रांजैक्शंस, जो ट्रांजैक्शन की एंट्री होती है ना, वो रिकॉर्ड करते हैं, आर रिकॉर्डेड। ओके, ये तो समझ में आया है। सो बच्चों आपको क्या लगता है कि ये एंट्रीज ऐसे रिकॉर्ड कर देती हैं? नहीं, there is a proper format for journal. वो फॉर्मेट मैं आपके लिए बना चुका हूं ऑलरेडी।
तो बच्चों ये आपके लिए प्रॉपर format है journal का, कुछ भी नहीं है, घबराना नहीं है। फर्स्ट होती है डेट को, जिस डेट पे वो ट्रांजैक्शन हो रही है वो यहां आएगा। पर्टिकुलर, पर्टिकुलर का मतलब है जहां आपने एंट्री पास करनी है। पिछले चैप्टर में पढ़ के आए ना, हर ट्रांजैक्शन दो एंट्री को पास करती है, डेबिट और क्रेडिट, ये यहां लिखनी है। उसके बाद एल एफ, सर ये एल एफ क्या होके चलता है, दो मिनट इस पे चर्चा करते हैं बच्चों। एल एफ का मतलब होके चलता है ledger folio. मैंने आपको बताया कि रिकॉर्डिंग करने के बाद क्या करते हैं हम, हम कर देते हैं क्लासीफाई। हम अलग-अलग खातों का एक अलग रजिस्टर मेंटेन कर लेते हैं जिसमें हम अलग-अलग अलग अकाउंट बना लेते हैं, उसको हम बोलते हैं लेजर। तो इस ledger folio में हम पता है क्या लिख के चलते हैं, हम इस ledger folio में लिख के चलते हैं कि मान लीजिए ये जो मेरा रजिस्टर है ना, ये लेजर का है, इस लेजर वाले कौन से पेज नंबर पे अलग से खाता बनाया हुआ है उस पेज नंबर को हम यहां पे लिख देते हैं। मान लो एक ट्रांजैक्शन पास कर दी राम अकाउंट, अब राम अकाउंट का ये जो नया रजिस्टर हमने लेजर का बनाया है वो राम अकाउंट का अलग से खाता कहां बना हुआ है, कौन से पेज नंबर पे, लेजर की बुक में, वो पेज नंबर हम यहां लिख देंगे। वैसे ही आपके सिलेबस में नहीं है कि पेज नंबर लिख देंगे, बट ये एल एफ आपने बनाना है क्योंकि इसके मार्क्स भी आते हैं, कटते हैं अगर आप नहीं लिखेंगे तो ये। उसके बाद नेक्स्ट कॉलम आता है अमाउंट। अमाउंट का डेबिट वाला जो हुआ है उसको डेबिट में लिख दीजिए, क्रेडिट वाला हुआ है उसको क्रेडिट में लिख दीजिए, और ऊपर journal तो लिखना ही है, ठीक है। तो बच्चों एक क्वेश्चन करके चलते हैं, आपकी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन आ रहा होगा, देखते हैं क्या कहता है ये। कहता है enter the following transaction in the journal of Siya Ram and sons. घबराना नहीं है कि सर ये क्या नाम है, ये आपके बिजनेस का नाम है, अपने आपको बिजनेस कंसीडर करके चलिए। तो आपको बहुत सारी ट्रांजैक्शंस दे रखी है, अ, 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 बहुत ट्रांजैक्शन दे रखी है। चलो एक एक करके सॉल्व करना शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने format बना लेना है और ये लिखना है journal ऑफ कंपनी का name Siya Ram and sons, ठीक है। ये आपको एक तरह से journal बनाना है सिया राम एंड सन्स का। फर्स्ट ट्रांजैक्शन पढ़ते हैं क्या होती है बच्चों। इसमें मैं आपको अभी यही सजेस्ट करूंगा, जिस बच्चे को अभी थोड़ा-थोड़ा मतलब प्रॉब्लम होती है तो वो स्टेप वाइज बना ले, जैसे मैंने पिछले चैप्टर में बताया था ना, step number one, step number two, step number three, step number four, उसके बाद एंट्री पास कर दे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सो कहता है Siya Ram and son started business with cash. First April को आपने यहाँ डेट डाल लेनी है 2016 फर्स्ट अप्रैल। कहता है सिया राम एंड सन ने बिजनेस में पैसा, पैसा लेके आए हैं। तो what do you mean by पैसा लेके आए हैं, मैं उन बच्चों के लिए बना रहा हूं जिस बच्चों को थोड़ी नोट्स की जरूरत पड़ती है, जो अभी थोड़ा सा प्रॉब्लम में फंसते हैं, ठीक है। वैसे तो फंसना चाहिए नहीं, अभी तक आपको प्रैक्टिस हो जानी चाहिए थी, बट बाकी बच्चे फटाफट से एंट्री पास करो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। इसमें दो चीज़ें इफेक्ट हो रही हैं बच्चों, cash and capital. Okay, so cash, cash एक तरह से हमारा क्या होके चलता है, real account. Real account what comes in, समझ में आ गया सर, इसको डेबिट करेंगे। और सीधा सीधा चीज आपने बताई हुई है सर, कैपिटल हमारे होके चलता है लायबिलिटी, कभी भी लायबिलिटी दिखे उसको क्या कर दो, उसको क्रेडिट कर दो। सो एंट्री क्या पास होएगी, cash account debit डेबिट, और क्रेडिटर को सी आर, सी आर नहीं टू लिखते हैं पीछे अकाउंट के, टू कैपिटल अकाउंट। कितने से हुआ बच्चों? ये हमारा हुआ है पचास हजार से, ठीक है। और, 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 और अकाउंटिंग इक्वेशन में हम ट्रांजैक्शन लिख के चलते थे ना सेकंड वाले कॉलम में पर्टिकुलर्स के, बट बच्चों इसमें ना हम ट्रांजैक्शन तो लिख नहीं रहे, इसमें हम एंट्री लिख रहे हैं, बट ये किस चीज़ से रिलेटेड एंट्री है वो हमें नीचे ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा। जो चेकिंग कर रहा होगा बच्चों वो देखेगा ना किस चीज़ की एंट्री पास करी है। तो छोटा सा समरी वाली फॉर्म में बना के लिख दो कि cash brought in by Siyaram and son. इसको हम पता है क्या बोलते हैं, जो ब्रैकेट ओपन और ब्रैकेट क्लोज मैंने आपको लिखा है, इसको हम लिखते हैं नरेशन। इसको हम नरेशन बोल के चलते हैं कि छोटा सा एक नीचे समरी लिख दो कि किस चीज़ की एंट्री पास हमने करी है, और डेबिट वाली एंट्री डेबिट के सामने, क्रेडिट वाली एंट्री क्रेडिट के सामने। अब हम पढ़ते हैं नंबर टू, क्या बोलता है, purchase goods for cash. Step वाले स्टूडेंट स्टेप बना लें। परचेज किया है गुड्स फॉर कैश, दो चीजें इफेक्ट हुई हैं सर, गुड्स और कैश। अब इसमें एक पॉइंट है समझाने वाला, गुड्स और कैश। अभी जैसे नॉर्मल बताया वैसे करो सर। गुड जो है वो हमारा एक तरह से होके चलता है रियल अकाउंट, और जो कैश है सर वो एक तरह से वो भी रियल अकाउंट होता है। सर रूल होता है रियल अकाउंट का, debit what comes in and credit what goes out. Debit what comes in, sir goods हमने परचेज करे हैं तो सर इसको डेबिट कर दो, और कैश जब रियल हम कैश हमारा जब परचेज किया तो चला गया तो उसको क्रेडिट कर दो। तो एंट्री क्या होनी चाहिए आपके according sir? Goods account debit to cash account. Okay, बिल्कुल सही है, जितना सर ने पढ़ाया shudh desi commerce वालों ने उतना हमने लिख दिया। बट बच्चों कभी भी कोई भी गुड्स परचेज कर रहे हो जो आपके बिजनेस से रिलेटेड है, that means T shirt बनाने के लिए रॉ मटेरियल परचेज करोगे, गुड्स परचेज करोगे, उसको आपने गुड्स नहीं लिखना, रॉ मटेरियल परचेज करोगे तो इसकी जगह हम लिख के चलेंगे परचेज। समझ में आया? और जब फिनिश गुड्स जो आपका कौर धंधा है उसको अगर आप सेल करते हो तो क्या आप ये लिखोगे, ये वाली एंट्री पास करोगे, cash account debit to goods, मतलब कि एक तरह से गुड्स चले गए। नहीं, उसको हम लिखेंगे टू सेल्स अकाउंट कि हमने गुड्स सेल कर दिए। समझ में आया? परचेज गुड्स की जगह लिखना है परचेज, और गुड्स चले गए की जगह लिखना है टू सेल्स। ठीक है, तो यहां एंट्री क्या पास करेंगे, सेकंड वाली entry purchase goods for cash, इसमें आप लिख दोगे purchases account debit Purchases account debit to cash. Okay, and आपको पता है मैं बार-बार बच्चों नरेशन नहीं लिखवा रहा हूं ताकि ये ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो जाए, इसलिए मैं फटाफट आपको एंट्रीज बता रहा हूं। इसके नीचे नरेशन ज़रूर लिखनी है, मैं बार-बार बोल रहा हूं। अब आते हैं हम थर्ड एंट्री में। कहता है purchase goods from Subhash. Subhash ji से हमने गुड्स परचेज कर दिए, कुछ बताया नहीं हुआ। If the question is silent, इसको उधार पे मान के चलते हैं। तो एंट्री क्या होएगी? Purchase account debit to creditor. नहीं नहीं नहीं, जब नाम गिवन होता है क्रेडिटर की जगह सुभाष जी लिख दो, क्योंकि सुभाष जी अल्टीमेटली क्रेडिटर में आगे जाके ऐड हो जाएंगे। टू सुभाष अकाउंट कितने से बच्चों? ये हुआ है हमारा बारह हजार एंड बारह हजार। अब आते हैं फोर्थ पे। कहता है purchase furniture for cash. Furniture आया, कैश गया, दोनों रियल अकाउंट हैं। जिसको स्टेप बनाने हैं स्टेप बना लो। क्या इसकी एंट्री होगी? Furniture account debit to cash account. ये कितने से हुआ है बच्चों? छह हजार एंड छह हजार। नीचे नरेशन लिखनी मत भूलना, ठीक है। अब आता है फिफ्थ। कहता है sold goods for cash. Goods sold कर दिए कैश पे, कैश आया टू गुड्स लिखोगे? नहीं नहीं नहीं, जब कोर बिजनेस वाले गुड्स सोल्ड करते हो तो टू सेल्स लिखते हैं टू गुड्स की जगह, ठीक है। तो हमारी फिफ्थ एंट्री होएगी यहाँ पे cash account debit to sales account. कितने से? ये हमारा हुआ है तेरह हजार एंड तेरह हजार। बच्चों या मैं वन टू थ्री फोर लिख रहा हूँ, बट ये मेरे से गलती से लिखा गया, आप डेट्स लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट एंट्री पे। नेक्स्ट एंट्री पे कहता है sold goods to Mahesh. Mahesh ji को गुड्स दे दिए उधार पे, जिससे हमने पैसे रिसीव करने हैं, क्योंकि उसको हमने गुड्स दे दिए उधार पे, उसको क्या बोलते हैं? डेटर। बट नाम गिवन है, अगर नाम गिवन ना होता तो डेटर लिख देते, बट अभी नाम गिवन है। तो हम एंट्री क्या पास करेंगे? Mahesh account debit to Mahesh account debit to sales account, क्योंकि गुड्स जा रहे हैं तो गुड्स नहीं लिखना, ठीक है, सेल्स लिख दो पंद्रह हजार। अब next entry, paid cash to Subhash. Mister Subhash को, सुभाष को हमने कैश दे दिया। एक बार देख लो, अ, मिस्टर सुभाष से हमने परचेज किए थे ना गुड्स, अगर यहाँ पे लिखा होता फुल सेटलमेंट तो हम कुछ करते, आप जानते हैं वो हम आगे पढ़ेंगे। हम ये करते कि हमें देखते कि क्या, मान लीजिए सुभाष जी से हमने, अ, ऊपर ट्रांजैक्शन पढ़ो बारह हज़ार के गुड्स परचेज करे हैं और वो कह रहा है paid to Subhash rupees eight thousand. अगर यहाँ पे लिखा होता ना इन फुल सेटलमेंट, तो बच्चों चार हज़ार का हमें प्रॉफिट हो जाता, क्योंकि हमने बारह हज़ार के गुड्स परचेज करे और उनको कहा फाइनली सेटल करो आप आठ हज़ार रुपये में। बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं लिखा, that means अभी आठ हज़ार दिए, बाकी के चार हज़ार हमने बाद में देने होंगे, हमें नहीं पता, बट इसकी तो एंट्री करें हम। तो ये एंट्री आएगी Subhash Account debit to cash account. कितने से एंट्री आएगी बच्चों? ये आएगी हमारी आठ हज़ार से, ठीक है। अब लास्ट इसमें एंट्री क्या आएगी? कहता है received cash from Mahesh, mister Mahesh से कैश रिसीव हो गया, फुल सेटलमेंट नहीं है, सिंपल कैश रिसीव हुआ है। कैश जब आता है उसको डेबिट करते हैं टू महेश। महेश हमारा पर्सनल अकाउंट है, the giver, credit the giver. तो कितने से हुआ ये? दस हजार, दस हजार। बच्चों कॉपी खत्म हो गई एक तरह से, आपकी भी कॉपी खत्म हो गई। जब भी कॉपी खत्म होनी है आपने यहाँ पे क्या लिखना है? आपने यहाँ पे लिखना है कैरी फॉरवर्ड, मतलब मैं ये वाले बैलेंसेस आगे अगले पेज पे लिखना शुरू करूंगा। और यहाँ पे इसके क्या कर देना है, यहाँ तक का आपने सम बना देना है, ठीक है। यहाँ तक का आपने सम बनाना है। इसका सम बनेगा बच्चों एक लाख चौंतीस हज़ार, ठीक है, और इसका भी बनेगा एक लाख चौंतीस हज़ार। ये दोनों सेम आने चाहिए तभी पता लगेगा कि आंसर आप सही कर रहे हैं, ठीक है। और अगले पेज पे फिर से आप journal बना लो, ठीक है। ये मैंने पहले से आपका format बना के रखा हुआ है। तो बच्चों इसमें आप क्या करेंगे, इसमें जो कैरी फॉरवर्ड था ना, जो पिछले वाला बैलेंस था, ये वाला कैरी फॉरवर्ड वाला, ये वाला, इसको आगे कैरी फॉरवर्ड कर दो। कैरी फॉरवर्ड को जब हम आगे लेके आते हैं उसको क्या कहते हैं, ब्रॉट फॉरवर्ड। हम इसको ब्रॉट फॉरवर्ड कर देते हैं। कितना कितना बैलेंस था बच्चों, हमारा बैलेंस था एक लाख चौंतीस हज़ार, ठीक है, एंड एक लाख चौंतीस हज़ार। अब फिर से एंट्री शुरू हो जाओ। हम एक बार देख लें कौन से नंबर पे थे, हम थे नंबर एट पे। नंबर नाइन की एंट्री पढ़ते हैं। नंबर नाइन की एंट्री क्या कह के चल रही है? नंबर नाइन की एंट्री क्या है? Purchase goods from Ravi for cash. Ravi ji से हमने गुड्स परचेज कर ली हैं फॉर कैश में, तो एंट्री क्या रहेगी बच्चों? परचेजेज अकाउंट डेबिट टू, इसमें नाम लिख के चलूँ मैं? नहीं बच्चों, इसमें मैं नाम नहीं लिखूंगा। क्यों? क्योंकि इसमें हमने कैश में दे दी है, ठीक है। मिस्टर रवि नहीं लिखेंगे, टू कैश अकाउंट, कैश चला गया real account, what goes out credit. तो इतना कितना आया इसमें? पचहत्तर सौ। ओके, उसके बाद हम एंट्री करते हैं परचेज गुड्स फ्रॉम रवि। हाँ, फॉर कैश हट गया रवि, दैट मीन्स हमने उधार पे, तो इस एंट्री को क्या कहेंगे? Purchases account debits to Ravi. मुझे पूरा पूरा बिलीव है बच्चों, आप साइड बाय साइड नरेशन लिखेंगे और यहाँ डेट लिख के चलेंगे। सो कितने का हमने परचेज किया है? फाइव थाउजेंड का। जब गुड्स परचेज करते हैं तो, तो क्या गुड्स अकाउंट डेबिट लिखते हैं? नहीं सर, परचेजेस अकाउंट डेबिट लिखते हैं। जब गुड्स सेल करते हैं तो क्या टू गुड्स लिखते हैं? नहीं सर, टू सेल्स लिखते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है sold goods to Suresh for cash. Cash पे सुरेश को गुड्स सोल्ड कर दिया, that means cash account debit to sales. Okay, कितने के गुड्स सोल्ड करें बच्चों?
बारह हजार छह सौ। क्या आप देख पा रहे हैं बच्चों? कुछ नहीं है, इंफॉर्मेशन दी है एंट्री बनाओ, इंफॉर्मेशन दी है रूल से एंट्री बनाओ, और कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। तो इसमें परेशान नहीं होना कि सर ये तो बहुत कठिन है, कुछ कठिन नहीं है इसमें। सोल्ड गुड्स टू सुरेश, उधार पे हमने सोल्ड कर दिए गुड्स, दैट मीन सुरेश को डेटर की तरह खड़ा कर दो। अगर डेटर, अगर सुरेश का नाम नहीं गिवन होता तो हम डेटर लिखते, बट नाम गिवन है तो मैंने बताया हुआ है सुरेश लिख दो। सो टू सेल्स कितने के, इनके करें हैं सात हज़ार के, ओके सेवन थाउजेंड। उसके बाद आता है bought machinery for cash, machinery हमने कैश पे परचेज कर ली, मशीनरी कैपिटल एक्सपेंडिचर होके चलता है, real account, what comes in, okay machinery. जिसको अभी भी प्रॉब्लम है वो जो मैंने स्टेप समझाए थे ना, चार स्टेप से बना के वैसे बना ले, बट थोड़ा सा आपको उसमें टाइम लगेगा, बट कोई बात नहीं, स्टार्टिंग में टाइम लगता तो वो जायज़ है, धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाएगी तो फटाफट आप सॉल्व किया करेंगे। पता है आपको ये बात, जब मैं भी नया नया था मैं भी पूरे स्टेप बना के ही किया करता था, बट उसके बाद धीरे धीरे प्रैक्टिस हुई, हम भी सॉल्व करना शुरू हो गए। Withdrew cash from office from for personal use, cash हमने विड्रॉ कर लिया, अपने ऐसे ले गए कैश ऑफिस से और उसे घर ले गए। क्या बोलते हैं इसको? ड्राइंग्स बोलते हैं। ड्राइंग्स क्या है? एक तरह से खर्चा है हमारा। सो, जो खर्चा होता है nominal account debit all expenses. So हम क्या करेंगे उसको, drawing account debit to cash account. कितने से है बच्चों एक बार देख लें please. Drawing account debit to cash account, ये है पच्चीस सौ एंड पच्चीस सौ। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट वो बोल रहा है पेड रेंट, रेंट पे कर दिया, रेंट हमारा खर्चा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर रोजमर्रा का खर्चा है, तो वो नॉमिनल अकाउंट में आएगा। और नॉमिनल अकाउंट क्या बोल के चलता है, रेंट अकाउंट को डेबिट करो, दैट मीन्स एक्सपेंसेस है। कितने का है ये बच्चों, four hundred rupees and four hundred rupees. सोलहवीं एंट्री, पेड वेजेस नॉर्मल, हमने वेजेस दे दिए वर्कर्स को, ये भी नॉर्मल है, टू कैश अकाउंट। कितने से है बच्चों, साढ़े चार सौ एंड साढ़े चार सौ। उसके बाद आता है paid salary to Gopal, Gopal को हमने सैलरी पे कर दी, इसके लिए सैलरी अकाउंट बनेगा। गोपाल अकाउंट मत कर देना, मैंने आपको पहले ही बताया, गोपाल अकाउंट नेम वाला अकाउंट तब होता है जब डेटर वाला सीन होता है, इसमें नॉर्मल सैलरी पे कर दी, सैलरी हमारा खर्चा है, तो क्या एंट्री करोगे, खर्चे को हमेशा डेबिट करते हैं और कैश चला गया real account, what goes out that, ठीक है। इसको हम करेंगे बारह सौ एंड बारह सौ। और लास्ट एंट्री हमारी बची, कहता है received commission, commission income, income nominal, nominal मतलब क्रेडिट ऑल इनकम्स। तो एक चीज तो क्लियर है, टू टू इसमें करेंगे कमीशन रिसीव्ड। बच्चों कमीशन रिसीव्ड लिख देना क्योंकि कमीशन पेबल आएगा ना तो उसमें फंस जाओगे। टू कमीशन रिसीव्ड कितने का है, दो सौ का। कमीशन रिसीव पैसा आया है, what comes in, रियल अकाउंट, और रियल अकाउंट क्या बोलता है, व्हाट कम्स इन को डेबिट करो, दैट मीन्स 200। ये आपकी एंट्रीज थी। और लास्ट में आपने क्या करना है, एक बार टैली कर लेना, एक बार tally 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 7000, एक बार टैली करने के बाद देख लेना दिस, देख लो एक बार दिस, इसको तो प्लस करना ही है ना क्योंकि पिछले वाला बैलेंस है, this plus this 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 this, last में आपने लिख देना है, ये आपका बनेगा one eight seven eight, one eight seven eight eight five zero and one eight seven eight five zero. अगर ये आपका इक्वल आ गया दैट मीन्स आपका जो journal समझने का जो आपका तरीका है वो सफल हो चुका है। आप अपने आप को टैप कर सकते हैं शोल्डर पे कि yes I have sold my question. बच्चों फिर से बोल के चल रहा हूँ, कोई रट्टाफिकेशन नहीं थी। एंट्री उठाओ, रूल लगाओ और लिख दो उसको, रिकॉर्ड कर दो। ट्रांजैक्शन उठाओ, रूल लगाओ और उसको रिकॉर्ड कर दो। अगर अभी तक इस लेक्चर में कोई भी प्रॉब्लम आई है तो do comment in the comment section. बच्चों आपके होमवर्क के लिए मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आपकी स्क्रीन पे अभी जब ये एंड होने वाली होगी ना वीडियो, आपको नजर आ जाएगा। मैं यही बोलूंगा कि अच्छे से समझो, अब इसको आराम से बैठ के रिवाइज करो मेरे लेक्चर को, उसके बाद जो होमवर्क के लिए क्वेश्चन दिया ना उसको सॉल्व करो। कोई भी डाउट है बताओ। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो do like this video and बच्चों यही कहूँगा जितना हो सके ये जो प्रॉपर सीरीज चल रही है उसको शेयर कर दीजिए। स्टार्टिंग से बच्चा बना रहेगा उसके लिए भी फ़ायदा है, बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे इस बात की गारंटी हमारी है because we have taken your responsibility. तो चलिए बच्चों मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इसको रिवाइज कीजिए। Thank you.